आज देखते हैं पॉइंटर्स। ये क्या है, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है सी का, और अगर ये समझ में आ गया तो मैं इतना बोल सकता हूँ कि आप खुद को बोल सकते हो कि हाँ मुझे सी अच्छे से आता है। ये जो हमें पता है कि जो सी कंपाइलर है डायरेक्ट मेमोरी से इंटरेक्ट करता है, और जो भी मतलब वैल्यू को फेच करना हो, असाइन करना हो, तो वो मेमोरी में हम असाइन करते हैं या फेच करते हैं। तो अभी पॉइंटर बताने से पहले दो तीन बातें बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि और वो आपको जानना बहुत ही मतलब ज़रूरी है, तभी जाके जो है बाकी जो पॉइंटर का कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होगा। तो अभी उसके पहले मैं ये बताऊंगा कि जो भी हम वैल्यू स्टोर करते हैं वो कैसे स्टोर होता है, और जब हम फेच करते हैं तो कैसे फेच होता है। अगर वो क्लियर हो गया फिर हम आगे धीरे-धीरे देखेंगे। तो सबसे पहले आप ये जानो कि जो हमारा मेमोरी है वो कंजिक्यूटिव उसके पास जो है एड्रेस होता है। और अगर सपोज कर लो कि 60 बाइट अगर मेमोरी 64 बिट्स का अगर बाइट्स का अगर मेमोरी है, जो भी मेमोरी हमारा होता है बाइट एड्रेसेबल है, तो वो जो एड्रेस है तो वो ज़ीरो से स्टार्ट होगा और सिक्स जो लास्ट एड्रेस होगा वो 63 होगा। क्लियर? तो अब क्या है कि जैसे जो जनरली जो इनिशियल होता है वो जो रैम का जो इनिशियल पार्ट होता है वो जनरली हमारा ओ एस हो गया, वो सब जो सिस्टम वाले हैं वो यूज़ करता है, रिसोर्स जो है यूज़ करता है। तो अब अगर क्या है कि जैसे कोई भी मतलब जैसे मैंने एक पार्ट कहीं से भी मतलब बीच से एक पार्ट लिया और इसको मैंने एड्रेस दे रहा हूँ, तो ये हम मैंने बस एक इंस्टेंस बोल सकता हूँ, उस वक्त जो मेमोरी हमारा फ्री था वो मैंने लिया। और सपोज़ कर लो कि ये जो है 80 जो एड्रेस जो है मेमोरी का जो सी कंपाइलर के लिए हम यूज़ करने वाले वो जो अवेलेबल है 82, 3, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92। तो ये जो है अवेलेबल है। तो अब जब होता है अब भी आपको पता चलेगा कि इन जैसे कि हम डिक्लेरेशन क्यों ज़रूरी है। तो अब यहाँ पे मैंने क्या किया कि एक वैल्यू जो है इंटीजर टाइप का ए है, ये मैंने लिया। तो अब जो ये ए है तो ये क्या करेगा कि इसके लिए जो कंपाइलर जो है 4 बाइट्स, मतलब ये जो मैं बाइट्स जो साइज लेता हूँ ये वैरी कर सकता है, तो वो आपको घबराने वाली बात नहीं है कि मैं तो इंटीजर के लिए 2 जानता हूँ, ये मैं, मैं जो बता रहा हूँ वो 4 बता रहा हूँ, तो वो डिपेंड करता है अलग-अलग सिस्टम पे।
तो अभी मैंने क्या, मैं जितने भी बात करूँगा जो डेटा टाइप ये 32 बिट के कॉन्टेक्स्ट में, तो इंटीजर जो है फोर बाइट्स का है। तो ये जो है डिक्लेयर करते हैं तो इसके डिक्लेयर करने पड़ते हैं ताकि जो कंपाइलर है वो इसके लिए एनफ स्पेस रिजर्व कर सके। तो अब जैसे ये खाली है तो वन टू थ्री फोर, तो यहाँ तक जो है इसने ए के लिए रिजर्व कर दिया। अब दूसरा जो है एक कैरेक्टर ले लिया और यहाँ पे सी ले लिया, कैरेक्टर जो है टू बाइट का है तो यहाँ से 84, 85 सी के लिए रिजर्व हो गया। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, एक फ्लोट ले लिया, फ्लोट के लिए है उतना one two three four five six seven, हाँ फ्लोट एफ ले लिया, तो इसके लिए जो है 93 जो एट बाइट्स यानी कि क्या हो जाएगा one two three four five six seven eight, ये फ्लोट के लिए रिजर्व हो गया। तो ये ऐसे जब हम डिक्लेयर करते हैं ताकि हमारा जो कंपाइलर है स्पेस मेमोरी में रिजर्व कर सके। तो अब सपोज कर लो कि ये जो, हाँ एक और बात ध्यान देने वाली बात है कि ये जो है टोटल जो है बाइट एड्रेसेबल है, बाइट्स एड्रेसेबल, और वन बाइट्स में जो है एट बिट्स होता है। जो कैपिटल बी होता है वो बाइट्स होता है, जो स्मॉल बिट्स हो, बी होता है वो बिट्स रिप्रेजेंट करता है। तो ये जितने हैं ये बाइट एड्रेसेबल है और इसके हर एक के अंदर एट बिट्स मिलेंगे, यानी कि जो एट।